Rudra अपनी छोटी बहन मायरा के साथ एक सड़क पे रहा करता था, क्योंकि रुद्रा बहुत ज़्यादा गरीब था और वो बचपन से ही अनाथ था। उसके माता पिता नहीं थे और उसके पास खुद का कोई भी घर नहीं था और रुद्रा सड़क पर ही भीख मांगकर अपना गुजारा किया करता था। एक दिन उसकी छोटी बहन उससे कह रही होती है, सुनिए भैया, मैं बहुत ज़्यादा भूखी हूँ और हमें दिन में ठीक से खाना नहीं मिलता और हम लोग बहुत ज़्यादा गरीब है और मैं यहाँ पे नहीं रह सकती, इस सड़क पे मेरे को नहीं होगा रहने के लिए, मुझे घर चाहिए। इतना कहकर वो रो रही होती है। तभी रुद्रा कहता है, बहन मेरी बात सुन, हम बहुत ज़्यादा गरीब है और हम लोग अनाथ है, हमारे पास माता पिता नहीं है, लोगों के पास उनके माता पिता होते हैं, इसलिए वे लोग हमेशा खुश होते हैं और वे लोग को खाना मिलता है, पर हमें खाना देने वाला कोई भी नहीं है। इतना कहकर वे दोनों रो रहे होते हैं। तभी शारकाल नाम का एक आदमी ये सारी बातें सुन लेता है। शारकाल काफ़ी ज़्यादा बुरा आदमी होता है और वो उनकी बातें सुनकर सोचता है, अरे वाह, ये दोनों तो अनाथ है और इनका कोई भी नहीं है और मुझे दो नौकरों की ज़रूरत है। अगर मैं इन दोनों को अपने साथ अपनी दुकान पर लेके जाऊंगा तो ये दोनों वहाँ पर काम करेंगे और मैं इन्हें बदले में खाना दूंगा। इतना सोचकर वो उनके पास जाता है और वो उनसे कहता है, सुनो बच्चों, अगर तुम दोनों बुरा ना मानो तो मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा और मैं तुम्हें हर रोज़ खाना भी दूंगा, क्या तुम दोनों मेरे साथ चलोगे? इतना कहकर वो उन बच्चों को अपने साथ लेकर जाता है और अपनी दुकान में काम करने के लिए लगा देता है और कहता है, सुनो, तुम दोनों मेरे नौकर की तरह हो और रोज़ यहाँ पे काम करना, वरना खाना नहीं मिलेगा। इतना कहकर वो उनसे काम करवाता है।